आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम मनोज पांडे और आप देख रहे हैं EvHindi। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऐसी इलेक्ट्रिक कार्स के बारे में बात करेंगे, ऐसी ब्रांडेड इलेक्ट्रिक कार्स के बारे में बात करेंगे जिनमें आपको ज़्यादा रेंज मिले, इसी के साथ जो इलेक्ट्रिक कार ज़्यादा जल्दी चार्ज भी हो जाए, ताकि जल्द ही आप अपनी इलेक्ट्रिक कार्स को चार्ज करके एक अच्छी दूरी उनसे तय कर सके। और ऐसी आज हम इस वीडियो में पांच अलग-अलग ब्रांड्स की इलेक्ट्रिक कार्स के बारे में बात करेंगे। तो इस लिस्ट में सबसे नंबर वन पर है दोस्तों 2022 की MG ZS EV। इस इलेक्ट्रिक कार में आपको 50.3 किलोवाट आवर का लिथियम आयन बैटरी पैक मिलता है, जिसकी मदद से आप इस इलेक्ट्रिक कार को 461 किलोमीटर यानी कि 461 किलोमीटर ले जा सकते हैं, ऐसा ARAI क्लेम्ड किया जाता है। और इस इलेक्ट्रिक कार को आप 7.4 किलोवाट के AC wall box charger की मदद से 0 टू 100% साढ़े आठ से 9 घंटे में कर सकते हैं। तो साढ़े आठ से 9 घंटे में चार्ज करने के बाद आप इस इलेक्ट्रिक कार को 461 किलोमीटर चला सकते हैं, ऐसा कंपनी दावा करती है। लेकिन आपको इसमें एक और ऑप्शन मिलता है, 0 टू 80% आप इसे चार्ज कर सकते हैं with the help of 50 kilowatt DC charger. तो अगर आप इस इलेक्ट्रिक कार को 50 किलोवाट के डीसी चार्जर की मदद से चार्ज करते हैं तो मात्र 60 मिनट में यानी कि एक घंटे में आप इस इलेक्ट्रिक कार को 0 टू 80% चार्ज कर सकते हैं। इसी के साथ इस इलेक्ट्रिक कार में दोस्तों आपको PMSM permanent magnet synchronous motor देखने को मिलती है, जिसकी मदद से आपको इस इलेक्ट्रिक कार में 176 bhp की पावर और 280 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है, जिसकी मदद से ये इलेक्ट्रिक कार 0 टू 100 की स्पीड को मात्र साढ़े आठ सेकंड में छू लेती है। ये इलेक्ट्रिक कार दोस्तों दो वेरिएंट्स में उपलब्ध है। एक वेरिएंट है एक्साइट, जो कि जुलाई में लॉन्च होगा, जिसकी कीमत लगभग 22 लाख के आसपास होगी, और एक, एक वेरिएंट है एक्सक्लूसिव, जो कि ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, जिसकी कीमत है 25.88 लाख रुपीस। दोस्तों इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है hyundai kona, जो कि hyundai की पहली इलेक्ट्रिक कार थी भारत में। इस इलेक्ट्रिक कार में दोस्तों आपको 39.3 किलोवाट आवर का बैटरी पैक मिलता है, जिसकी मदद से आपको इसमें ARAI claimed range 452 kilometre की मिलती है। बात करें इसके चार्जिंग टाइम की तो 57 मिनट में आप इस कार को फुल चार्ज कर सकते हैं 50 किलोवाट आवर के डीसी चार्जर की मदद से, और एक standard power socket AC charger की मदद से आप इस इलेक्ट्रिक कार को 6 घंटे 10 मिनट में चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों इस इलेक्ट्रिक कार में भी आपको PMSM motor देखने को मिलती है, जिसमें आपको 136 bhp की पावर और 395 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। और ये इलेक्ट्रिक कार भी दोस्तों दो वेरिएंट्स में उपलब्ध है, प्रीमियम और प्रीमियम डोल। प्रीमियम की कीमत दोस्तों 23.71 लाख रुपीस है, वहीं प्रीमियम डुअल टोन की कीमत दोस्तों 23.90 लाख रुपीस है एक्स शोरूम प्राइस।
अगर ग्लोबली देखा जाए तो ग्लोबली तो ये hyundai kona 2020 में ही अपडेट हो चुकी है, लेकिन भारत में ये अपडेट 2022 तक आ सकता है, जिसमें आपको क्या देखने को मिलेगा कि 39.2 किलोवाट आवर की बैटरी मिलेगी, जिसकी मदद से आपको 304 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। इसी के साथ एक वेरिएंट में आपको 64 किलोवाट आवर की बैटरी देखने को मिलेगी, जिसकी मदद से आपको 483 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। तो ये जो अपडेट है ग्लोबली आ चुका है, लेकिन भारत में 2022 में आ सकता है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है दोस्तों हाल फिलहाल ही लॉन्च हुई टाटा की nexon ev max. टाटा की नेक्सॉन तो बहुत लोगों ने पसंद करी, लेकिन tata nexon ev max भी अब टाटा ने लॉन्च कर दी है। इस electriccar में दोस्तों आपको 40.5 किलोवाट आवर की जो है बैटरी पैक मिलता है, जिसकी मदद से आपको A R A I claimed range मिलती है 437 किलोमीटर। बात करें चार्जिंग ऑप्शंस की तो 7.2 किलोवाट आवर के चार्जर की मदद से आप इस electriccar को मात्र साढ़े छः घंटे में चार्ज कर सकते हैं। वहीं 3.3 किलोवाट आवर के चार्जर की मदद से आप इस electriccar को 15 से 16 घंटे में फुल चार्ज कर सकते हैं। वहीं 50 किलोवाट आवर के डीसी चार्जर की मदद से दोस्तों आप इस electriccar को 0 टू 80% मात्र 56 मिनट में चार्ज कर सकते हैं। बात करें इसकी मोटर की तो इसमें भी आपको पीएमएसएम मोटर देखने को मिलती है, जो कि आपको 143 bhp की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क देती है, जिसकी मदद से आप इस electriccar में 0 टू 100 की स्पीड को मात्र 9 सेकंड में छू सकते हैं। बात करें प्राइस की तो ये nexon ev max भी दोस्तों दो वेरिएंट्स में है, XZ Plus और XZ Plus Lux। XZ Plus की कीमत है दोस्तों 17.74 लाख रुपीस प्लस आप इसमें पचास हजार रुपये और जोड़ दीजिए दोस्तों अगर आपको 7.2 किलोवाट आवर का चार्जर लेना है। इसी के साथ दूसरे वेरिएंट XZ Plus Lux की कीमत है दोस्तों 18.74 लाख रुपीस प्लस उसमें आप पचास हजार और जोड़ लीजिएगा अगर आप इसके साथ 7.2 किलोवाट का चार्जर लेते हैं। इस लिस्ट में दोस्तों कुछ लग्जरी कार्स भी हैं, जैसे कि, अ, फोर्थ नंबर पर है volvo xc 40 recharge, अ, जिसमें आपको 78 किलोवाट आवर का बैटरी पैक मिलता है, जिसकी मदद से आपको जो क्लेम्ड रेंज इस electriccar में मिलती है वो है 418 किलोमीटर। और इस electriccar में दोस्तों आपको 150 किलोवाट की डुअल मोटर पावर ट्रेन मिलती है, जिसकी मदद से आपको इसमें 402 bhp की पावर और 660 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है, जिसकी मदद से ये electriccar 0 टू 100 की स्पीड को 4.9 सेकंड में ही छू लेती है। बात करें चार्जिंग की ऑप्शंस की तो इस electriccar में आप 0 टू 80% चार्ज कर सकते हैं 150 किलोवाट के डीसी चार्जर की मदद से मात्र 40 मिनट में। वहीं आप इस electriccar को लगभग 2 घंटे में चार्ज कर सकते हैं 50 किलोवाट के डीसी चार्जर की मदद से, और 11 किलोवाट के एसी चार्जर की मदद से आप इस electriccar को 0 टू 100% चार्ज कर सकते हैं 8 से 10 घंटे में।
ये कार अभी देखिए लॉन्च नहीं हुई है, ये कार जब लॉन्च होगी तो लगभग जुलाई के आसपास ये electriccar लॉन्च हो सकती है और इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस है दोस्तों 70 लाख रुपए। इस लिस्ट में जो आखिरी कार है दोस्तों, जो कि एक अगेन एक लग्जरी कार है, इसका नाम है Mercedes Benz e qc, जिसमें आपको 80 किलोवाट आवर की बैटरी पैक मिलता है, जिसकी मदद से आपको इसमें क्लेम्ड रेंज मिलती है चार सौ इक्यावन या 471 किलोमीटर, यानी कि 451 किलोमीटर या 471 किलोमीटर के बीच में आपको इसमें एक क्लेम्ड रेंज मिलती है। बात करते हैं चार्जिंग ऑप्शंस की, तो इसमें आप 7.5 किलोवाट के चार्जर की मदद से आप इस electriccar को 10 घंटे में फुल चार्ज कर सकते हैं। वहीं आप 50 किलोवाट के डीसी चार्जर की मदद से 90 मिनट में इस कार को चार्ज कर सकते हैं। और बात करें दोस्तों मोटर की, तो इसमें आपको 408 bhp की पावर मिलती है और 760 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है, जिसकी मदद से आप इस electriccar में 0 टू 100 की स्पीड को 5.1 सेकंड में छू सकते हैं। बात करते हैं अब प्राइस की, तो इस electriccar का प्राइस है दोस्तों 99.30 लाख रुपीस। तो प्यारे दोस्तों, ये थी 5 इलेक्ट्रिक कार्स जिनमें आपको ज़्यादा रेंज और ज़्यादा जल्दी आप जिन्हें चार्ज कर सकते हैं। आपको कौन सी कार ज़्यादा प्रैक्टिकल लगी, ज़्यादा अच्छी लगी, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और वीडियो दोस्तों अगर आप यहाँ तक देख चुके हैं तो नीचे दिख रहे लाल रंग के उस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही ईवी संबंधित जानकारियाँ हम आप तक पहुँचाते रहें और अपना कर्तव्य पूरा करें। अब मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।